Anurag Bhadouria जी, जब अरशद मदनी जी कहते हैं कि इंडिया गठबंधन को वोट दो, सारे मुसलमान एक होकर वोट दे रहे थे और वही वही इस बार भी माहौल होना चाहिए, तो किसी ने कुछ कहा नहीं।
देखिए वही मैं
लेकिन प्रधानमंत्री और नरेंद्र मोदी कह दें कि बटेंगे तो कटेंगे या एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, तो इतनी परेशानी क्यों हो जाती है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की हालत ऐसी हो गई है कि उनको देखिए आप चुनाव टालने पे मजबूर हो गए हैं। कहते हैं टालेंगे तो और बुरी तरह वो हारेंगे, ये तय है। देखिए आप किस तरह की उसका वो दे रहे हैं कि त्योहार है, त्योहार में लोग जाएंगे, पता क्या सोचते हैं, दिवाली पे भी उत्तर प्रदेश में लोग आए हैं, क्योंकि बाहर स्टेट में उनको नौकरी है, उत्तर प्रदेश में तो नौकरी उन्होंने दी नहीं है, क्योंकि जिस तरह का उत्तर प्रदेश में लोग जाके बाहर नौकरी करते हैं, अभी घर आए हैं, वो चूंकि वो वोट डालेंगे, क्योंकि उनके अंदर रोष है कि हम वोट डालेंगे, वोट डाल के भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे, तो चाहते हैं दिवाली के बाद वो अपना वापस काम पे चले जाएं, उसके बाद हम चुनाव कराएंगे, जिससे कि हम थोड़ा कम से कम हारने से बचेंगे। लेकिन बचेंगे नहीं, जनता जान गई है, बटेंगे भी नहीं, कोई नहीं बटेगा। नकारात्मक राज, राजनीति हिंदुस्तान कभी बर्दाश्त नहीं करता है। हिंदुस्तान हमेशा जोड़ने की बात करता है, हिंदुस्तानियों को जोड़ने की बात करता है। जैसे हमने बोला था, हम जोड़ेंगे तो जीतेंगे, आगे बढ़ेंगे, हिंदुस्तान भी आगे बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पे बांटना काटना, ये नकारात्मक शब्दों की यहाँ कोई जगह नहीं है। इस तरह की राजनीति भारतीय जनता पार्टी देखो कैसे कैसे मुद्दे ला रही है। अब बांटने कांटे पे आ गए, अब उनको लग रहा है कि हमारे से कुछ होने ना कि हम समाज के मुद्दों पे चर्चा कर नहीं सकते, समाज के असली मुद्दे जो महंगाई, बेरोजगारी, महिला समस्या पे बात कर नहीं सकते। जिस तरह से आप देखो पत्रकार की हत्या हुई है चाकू मार के फतेहपुर में, उस पर चर्चा कैसे हो जाए? मोहित पांडे की लॉकअप में बेचारा रात भर पानी मांगता रहा, पानी दे दो, लेकिन उसकी मौत हो गई, उसके बारे में कैसे बात करेंगे? अमन लखनऊ में अमन गौतम की मौत होगी पुलिस कस्टडी में, कैसे बात करेंगे? क्योंकि सवाल कई सारे हैं कि जो अत्याचार जिस तरह से बढ़ा हुआ है उस अत्याचार पर जवाब नहीं है, तो मुद्दों को डाइवर्ट कर दो, बटेंगे तो कटेंगे, कोई यहां बटने वाला नहीं है। पूरा हिंदुस्तान डटेगा, एक साथ मिलके वोट करेगा और भारतीय जनता पार्टी को हराएगा। इसीलिए हमने कहा ना, पीडीए जुड़ेगा और एक साथ आएगा, भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में हराएगा, हिंदुस्तान को जिताएगा। क्योंकि हम हिंदुस्तान की बात करते हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अगड़ा पिछड़ा सब हमें भाई भाई, और सबका हिंदुस्तान है और सभी हिंदुस्तान पे सबका बराबरी का अधिकार है। क्योंकि आजादी के आंदोलन में सभी लोगों ने यहाँ पे 200 साल जो अंग्रेजों का राज रहा है वो भी इसी डिवाइडेड रूल करते थे जैसे आज बीजेपी कर रही है, उस अंग्रेजों को खदेड़ा है यहां से, सब एक साथ मिलके आए हैं। आज भी हम सब एक साथ रहेंगे। इसलिए हम कहते हैं ना, नफरत नफरत की लाठी छोड़ो, लालच का खंजर फेंको, जिद के पीछे मत दौड़ो, तुम देश के प्रेमी हो, देश प्रेमी हो, आपस में प्रेम करो देश प्रेमी हो। सीधी सी बात है, आपस में प्रेम करना बस इतना ही है।
और क्या क्या और क्या क्या लिख कर लाए,
हमारा आपका कलर भी मिल रहा है, अरे लिख के जरूर नहीं, नहीं वो हम ऐसे ही बोलते हैं क्योंकि आप फिर उसमें नुक्स निकालेंगे, आ ये छूट गया छूट गया, देखो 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 देखो।
वो भी लिख के लाना पड़ता है। प्रेम तो ऐसे ही हो जाता,
यहां तो लोग है ना शब्दों को पकड़ने के लिए बैठे हैं, काम करने को नहीं बैठे हैं।
खेल ही सारा शब्दों का है Debate में।
Anurag Bhadouria जी, शब्दों का ही तो खेल है, इसीलिए मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि आप कह रहे हैं कि बहुत से लोग उत्तर प्रदेश दिवाली के लिए आए थे, लेकिन डर गई बीजेपी, उन वेट कर रही है कि सब वापस चले जाएं तभी वोटिंग कराएं, तो तेरह तक सब लोग वापस नहीं जाते, लेकिन बीस तक जरूर सब लोग वापस चले जाएंगे।
लेकिन शब्दों, हाँ पूछिए, क्योंकि उन्हें पता है ना छुट्टियां खत्म, छुट्टियां खत्म हो रही हैं, छुट्टियां खत्म हो रही हैं नाविका जी, कितने दिन छुट्टी रहेगी?
ये लॉजिक, ये लॉजिक मुझे इतना अच्छा लगा कि किसी बच्चे को भी सुना दे, वो मान जाए तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। <laughs> लेकिन शहजाद पूनावाला, बटेंगे तो कटेंगे नकारात्मक है, मठाधीश माफिया होते हैं सकारात्मक है, क्यों?
देखिए, सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि चुनाव टालेंगे तो हारेंगे, तो मैं आपको बता दूं कि केरल में चुनाव टालने के लिए लेफ्ट ने बोला है कि वहां पर कलपाती रास्तो सलम ये फेस्टिवल है, और पंजाब में पाँच सौ पचपनवा प्रकाश पर्व है श्री गुरु नानक जी का, तो कांग्रेस ने बोला है। पर भारतीय पर्वों से समाजवादी को क्या लेना देना है भाई? इन्होंने अभी पोस्टर डाला था, टाइम्स नाउ ने खबर ब्रेक की थी, मठाधीश बांटेंगे और काटेंगे। अब देखिए, जो सेकुलरिज्म के यहाँ पे पूरे वो कलमे पढ़ रहे हैं या बोल रहे हैं, उनको बोलना चाहिए एक बार मौलवी के बारे में ऐसा पोस्टर डालेंगे, पादरी के बारे में ऐसा पोस्टर डालेंगे? नहीं डालेंगे। दूसरी बात, इन्होंने कहा कि देखिए अब जो बटेंगे तो कटेंगे, ये बहुत नकारात्मक नारा है। नहीं, सकारात्मक नारा तो वोट जिहाद का है, सकारात्मक नारा जो आज मौलाना ने बोला है वो है, सकारात्मक नारा तो वो है कि भाई बटेंगे कटेंगे तो पिटेंगे, सकारात्मक नारा तो वो है जब कहा जाता है कि हिंदू हिंसक है, जब कहा जाता है राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा नाच गाना है, द्वारका में नाटक होता है, देवता भगवान नहीं है, हिंदुत्व आईसिस है, कृष्ण जी ने अर्जुन को जिहाद सिखाया था, हिंदू गंदा शब्द है, रामचरितमानस पोटेशियम साइनाइड है, राम मंदिर बेकार है, ये सारे सकारात्मक नारे हैं, ये सब सेकुलर है, बाकी सब जो है वो कम्युनल है। अब देखिए, आज बटेंगे तो कटेंगे केवल भारत में नहीं, हर सनातनी इस नारे को अपना रहा है, चाहे canada हो बांग्लादेश हो, क्योंकि वहां पर तो नहीं रहे एक तो नहीं रहे ना सेफ। canada में हिंदुओं की आबादी ज्यादा है, खालिस्तानियों की बहुत कम है। और देखिए, जो गाजा के लिए, नसरल्लाह के लिए नस काटने वाले लोग हैं, अभी तो प्रधानमंत्री की भी प्रतिक्रिया है। एक ट्वीट दिखा दो अखिलेश यादव जी का canada पर, एक ट्वीट दिखा दो बांग्लादेश के हिंदुओं पर इंडिया अलायंस का, नहीं बोलेंगे, क्योंकि एजेंडा क्या है? हिंदुओं का करो अपमान, चलाओ मोहब्बत के नाम पर वोट बैंक की दुकान, और यही है अपनी असली पहचान कि हिंदुओं का अपमान, हिंदू आस्था पर चोट। और आखिरी बात मैं कहना चाहता हूं, ये तो असली मुद्दों की बात कर रहे हैं ना, तो असली मुद्दा क्या है?